नमस्कार दोस्तों तो आज हम जी सौके सपोर्ट वाच में अलार्म को सीट करना सिखेंगे तो यहाँ प्रोसेस बहुत है सिम्पल है तो वीडियो को अन तक देखिए ना वीडियो पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो चलो वीडियो सुरू करता है तो यहाँ रहा हमारा जी सौक का सपोर्ट वाच इसमें हम आज अलार्म को सीट करना सीखेंगे तो सबसे पहले मैं एम और पिम के बारे में एक छोटी सी बात बता देना चाहता हूँ जब भी एम का समय होता है मतलब सुबा का समय होता है तो इस घड़ी में एम कहीं पे लिखा नहीं होता है जैसे कि अभी सुबा के 10.43 हो एम हो रहे हैं तो एम या एक कहीं पे लिखा नहीं है जबकि पीम वाला समय होता है यानि दो पहर या दो पहर के बाद वाला जो समय होता है तो उसमें यहाँ पे P लिखा चला आता है इससे कि आपको पता चल जाता है कि यह PM वाला समय है और कौन सा AM वाला समय है तो आप लोग को समझाने के लिए मैं एक एक्जामपल लेता हूँ आज मैं इस घड़ी में 5.30 AM और 5.30 PM का अलार्म सेट करके आपको बताऊंगा तो आभी सुबा के 10.45 AM हो रहे हैं और यह घड़ी 12 घंडे वाले मोड में है तो सबसे पहले मैं 5.30 AM का अलार्म सेट कर लेता हूँ तो अलार्म को सेट करने लिए सबसे पहले आपको मोड वाले बटन को दो बार लगातार दबाना है इसके बाद हमारा जो घड़ी अलार्म सेटिंग वाले मोड में चला आता है इसके बाद जो रिसेट का बटन है उसको एक बार दबाना है जिससे के घंटा ब्लिंग करने लगता है इसके बाद हमें 5-30 am का अलारम सेट करना है तो घंटे को यहाँ पर 5 करना होगा तो start वाले बटन को तब तक दवाते रहना है जब तक यह आप 5 पर नहीं चलाता तो हमारा घंटा 5 हो चुका है इसके बाद हमारा घंटा है वो सेट हो चुका है अब मिनट को 30 में बदलना है विकॉज हमें 5-30 am का अलारम सेट करना है तो फिर से आपको reset वाले बटन को दवाना है और हमारा जो minute है वो blink करने लगता है इसका फिर से आपको start वाले बटन को दवाना है और तब तक दवाते रन है जब तक कि यह 30 पर नहीं चला आता तो हमारा 5-30 am का अलारम सेट हो चुका है अब हम mode पर क्लिक करते हैं अब हमारा 5-30 am का अलारम सेट हो चुका है तो इसी तरह से हम 5-30 pm का भी अलारम सेट कर सकते हैं तो mode वाले बटन को फिर से दो बर दवाना है और reset वाले बटन को एक बर दवाना है तो यह जो हमारा alarm था वो 5.30 am पर set है तो हमें इसे 5.30 pm करना है तो मैंने पहले ही बता रखा है जब pm होता है तो यहाँ पर p लिखा चला आता है तो हम यहाँ start वाले बटन को तब तक दवाते रहना है जब तक कि यहाँ पर p लिखा नहीं चला था तो यहाँ पर 5 और p लिखा आ चुका है और minute तो पहले से ही set है 30 तो 5.30 pm बाला भी alarm हमारा set हो चुका है तो 5.30 am और 5.30 pm का alarm set करके मैंने आपको बता दिया अगर आपको कोई concern है कोई दिक्कत हो रही है तो comment section में बता देना मैं उसका reply कर दूँगा अगर video helpful लगे हो तो please do subscribe, thanks पिस